हेलो दोस्तों अगर आपके पास यह pencard है दोस्तों तो आजका यह वडियो बस आप लोगों के लिए ओने वाला है बहुत ही important information आज में देने वाला है दोस्तों ॑ दोस्तों आप सभी लोगों को पता ही होगा कि income tax department के तरफ से आप सभी लोगों को कहा गया है कि 31 मार्च 2023 के पहले अपना pen card अधार card से link करा लीजे नहीं तो आपका pen card जो है रद हो जाएगा, कोई काम का नहीं रहेगा, तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लो नहीं होने वाला है और हमें कोई penalty नहीं लगेगा दोस्तों तो कैसे चेक कर सकते हैं कि हमारा pen card हमारे अधार से link है यख नहीं है उसका step by step process आज कि वीडियो में सो करने वाला हूं तो चलिए शुरू करते हैं यहां पर दोस्तों देख सकते हैं मैं अपना mobile का लिख देना है दोस्तों आप income tax के e-filing website पे चले आएंगे यहां पर आने के बाद दोस्तों जब आप यहां पर आ जाएंगा तो interface कुछ step का दिखेगा दोस्तों इफाइलिंग income tax का official website है इसके बाद दोस्तों यहां पर देख सकते हैं दोस्तों नीचे आना नीचे आने के ब रहा है दोना दोस्तों करने सबाफ चलिक करें घ्लिक और सब्सक्राइ ajudar पैंकर में और सब्सक्रास है और है आने आपको लिंग करने की जरूरत अभी नहीं आपको कोई penalty नहीं होगा लेकिन दोस्तों अ awhile यहां पर आप सभी लोगों को दिखाई दे रहा है कि your pen is not linked with अधार तो आपको link करना पड़ेगा कोई दोर रास्ता नहीं है दोस्तों कोई दूसरा alternate रास्ता नहीं आपको link करना ही पड़ेगा नहीं तो आपका pen बरबाद हो जाएगा दोस्तों और अगर आपको यह doubt है कि pen ख निचे description पर दे देता हूं बहुत ही आसान तरीके से मैंने बताया कि अपने pen card को अपने आधार card से हम कैसे link कर सकते हैं दोस्तों बहुत ही step by step तरीका मैंने आसानी से आप लोगों को लिए बताया है जाकि देख लिजएगा तो दोस्तों अभी-अभी आप सभी लोगों को म मिलते रहें तो चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा आज के इस वडियो में इतना दोस्तों मिलते अंगले वडियो में थैंक यू